पेश करते हैं complete collection, sandals, shoes, handbags, travel bags भी, fancy design, high heels, casual, office wear, daily wear. लोट्स, shoes and bags, self-manufactured है, affordable price के साथ, up to 50% discount, तो आज ही आएं, लोट्स, shoes and bags. कनाडा से मुंबई पहुचा नशे का खेप, post office से parcel में मिला गाजा, दो आरूपियों को NCB ने दिया गिरफ्ता, महिस्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स, नार्कोटिक्स कंट्रोल बीरो यानि की NCB ने नशे की बड़ी खेप का भंडा फोड करते हुए दो आरूपियों को दबोच लिया है, इसका खुलासा तब हुआ, जब NCB ने पूने जिले में एस्थित लोना वाला पोस्ट आफिस से एक पार्सल बरामत किया, जांच के दावरान पार्सल में 1036 ग्राम गाजा बरामत किया गया है, साथ ही ये भी खुलासा हुआ, नशे की ये खेप कनाडा से आई थी और मुंबई के रास्ते एहमदाबाद पहुचाना था, NCB के एक अधिकारी ने बताया कि गुप्त जानकारी की सूचना पर तलाशी ली गई तो पार्सल में गाजा बरामत हुआ, इसके बाद नवी मुंबई के नेरूल इलाके में रहने वाले ओमकार तूपे नाम के एक आरोपी तक पहुच गई, घर की तलाशी के दोरान 74 ग्राम गाजा यहां भी बरामत किया गया, जिसकी कीमत 55 लाक रूपे बताई जा रही है, इसके अलावा मामले में गुजरात के हमदाबाद शहर के रहने वाले श्रीमय शाहु को भी NCB ने दबूच लिया है, यानि की नशीले पदार्थ मामले में दो आरूपियों की गिरफतारी हुई है, NDAPS के तहट इन पर मामला दर्श किया गया है, आरूपियों की आगे किन लोगों तक ये नशे की खेप पहुचाने वाले थे, इसकी जाच जारी है, दोनों आरूपियों को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से इन्हें कोर्ट पुलिस हिरासत में भेज दिया है,